हेलो दोस्तों, अगर आपका shorts वीडियो वायरल नहीं जा रहा है या फिर आपका शॉर्ट्स चैनल ग्रो नहीं हो रहा है, बहुत सारे आपने वीडियोस डाल लिए हैं उसके बावजूद भी, तो सबसे बड़ी एक मेन वजह उसके पीछे यह होती है कि आप अपने shorts वीडियो की category को सही से सिलेक्ट नहीं किए हैं। क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास आते हैं जिसमें लोग पूछते हैं कि सर बताइए शॉर्ट्स की मुझे क्या category रखनी है, जो भी मैं shorts वीडियो डालता हूं उसकी क्या category रखूं। और सबसे बड़ी मेन वजह यही होती है कि आप सही से category नहीं चूज कर पाते हैं, जिस वजह से जो टारगेटेड ऑडियंस है जिनके पास वो पहुंचना चाहिए वीडियो उनके पास नहीं पहुंचता है, ऐसे ही किसी और के पास पहुंच जाता है, जिस वजह से वो ज्यादा देर आपका वीडियो नहीं देखते हैं, जिससे आपका ऑडियंस रिटेंशन लो हो जाता है और आपका वीडियो और ज्यादा यूट्यूब ना भेजकर उसको वायरल नहीं करता है। तो मेन वजह है आपका category सही से सिलेक्ट ना करना अपने shorts वीडियो की। तो आज के वीडियो में मैं आपको डिटेल में जो भी पॉपुलर category है, जो भी पॉपुलर वीडियोस लोग ज्यादा से ज्यादा बनाते हैं, उनकी category आपको शॉर्ट्स में क्या रखना है उसको मैं डिटेल में बताने वाला हूं। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर अभी तक आप ये वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन दिया गया है उस पर प्रेस करके बगल में जो घंटी दिया गया है उस पर भी दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे मैं जो भी वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलिए मैं आपको डिटेल में जो भी पॉपुलर category है उनके बारे में बता देता हूं। पहले बात करते हैं डांसिंग वीडियोस के बारे में, क्योंकि डांसिंग वीडियोस से रिलेटेड बहुत सारे आ रहे थे मेरे पास कमेंट कि इसे किस category में रखना है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप डांसिंग वीडियो बनाते हैं तो आप बहुत बड़ी गलती एक करते होंगे, आप उसे म्यूजिक category में रख देते होंगे। तो भैया ये आपको नहीं करना है। अगर आप डांसिंग वीडियो बनाते हैं तो आपको अपना डांसिंग वीडियो वाला जो category है उसको सेलेक्ट करना है इंटरटेनमेंट, क्योंकि आप डांस करके सामने वाले को इंटरटेन कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा कर रहे हैं जिससे सामने वाला इंटरटेन हो रहा है, तो उसको आप इंटरटेनमेंट category में रखेंगे। कॉमेडी हटाकर, कॉमेडी या फिर फनी अगर कुछ आप बना रहे हैं तो वहां आपको कॉमेडी जो होता है, कॉमेडी वाला जो category है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो अगर आप कोई वो करते हैं जैसे स्टोरी प्ले करते हैं या फिर आप डांसिंग करते हैं, इस तरीके का अगर आप कुछ करते हैं परफॉर्म, तो वो आपको रखना है किसमें, आपको एंटरटेनमेंट पे रखना है। और वहीं पर अगर आप कहीं पर जैसे आपने कॉमेडी वगैरह किया, कुछ फनी वे में किया जिससे सामने वाला देखे और उसे हंसी आए, तो उसे आप कहां रखेंगे, कॉमेडी category में। मैं आज आपको category वाइज नहीं बता रहा हूं, मैं आपको जो आप वीडियो बनाते हैं उस हिसाब से बता रहा हूं, क्योंकि आगे चलकर अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं आपको पूरा एक एक जो category का नेम है उसके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं वो मैं डिटेल में बता दूंगा। तो आज जो मैक्सिमम हमारे जो भी व्यूअर्स हैं जो पूछते हैं क्वेश्चंस, उनका मैं आंसर कर रहा हूं, उनके बारे में बता रहा हूं कि वो जो ज्यादातर वीडियो बनाते हैं। अब आता है थर्ड, जो बनाते हैं फैक्ट, मोटिवेशन, इस तरीके का वीडियो, वो कौन सा category चूज करें। तो भैया उनके लिए category है एजुकेशन। लेकिन अगर यहीं पर आप किसी व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं, कोई किसी जैसे बहुत बड़ा कोई अथर है, कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, उसके बारे में अगर आप बता रहे हैं तो वहां पर आप यहां पर एजुकेशन भी रख सकते हैं या फिर आप पीपल्स भी रख सकते हैं। पीपल्स एंड ब्लॉग्स जो category आता है वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप एजुकेशन भी रख सकते हैं, कोई मैटर नहीं है।
अब बात करते हैं दूसरे के बारे में। जैसा कि है, आप ब्लॉगिंग करते हैं, ये बहुत ज्यादा क्वेश्चन आता है कि सर मैं ब्लॉगिंग करता हूं तो मुझे कौन सी category रखना है। तो भैया अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट category ये है कि आप रख सकते हैं पीपल्स एंड ब्लॉग्स। वहां ये category अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो ये आपका ब्लॉगिंग से रिलेटेड है। अगर ये category आप सिलेक्ट करते हैं, जो भी ब्लॉगिंग से रिलेटेड देखना पसंद करते हैं उनके पास आपके वीडियोस जाएंगे। और जाहिर सी बात है, एक category बहुत मेन रोल निभाता है। अगर आप सही category चूज करेंगे तो सही ऑडियंस के पास आपका कंटेंट जाएगा, जिससे आपका कंटेंट वायरल होता है। अगर गलत ऑडियंस के पास जाएगा तो भैया कितना भी अच्छा कंटेंट हो वायरल नहीं जाएगा। अब मेन बात करते हैं जो सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आता है कि सर कुकिंग को किस category में रखें। अगर आप कुकिंग का चैनल बनाते हैं, आपका कुकिंग का है, आप खाना बनाना सिखाते हैं, कुछ भी रेसिपी बताना बताते हैं उस वीडियोस में, तो आपको कुकिंग वाले में how to and style वाला जो category है वो सिलेक्ट करना है। How to and style का मतलब है कैसे, जहां पर कैसे आए कि मटर पनीर कैसे बनाते हैं या फिर ये क्या बोलते हैं आलू दम कैसे बनाते हैं, मतलब जहां कैसे की बात आई वहां आपको how to and style वाला category select करना है। यानी कि आप खाने से रिलेटेड कुछ भी बताते हैं, कोई भी रेसिपी, तो वहां आपको how to and style वाला category select कर लेना है। अब बात करते हैं अगर जैसे कोई स्ट्रीट फूड पर जाकर ब्लॉगिंग करता है, स्ट्रीट फूड के बारे में बताता है कि हाँ ये देखिए मैं आज ये खा रहा हूं, ये यहां पर ये चीज फेमस है, तो वहां पर आप how to and style ना रखकर आप पीपल्स एंड ब्लॉग्स रख सकते हैं। अगर आप ट्रेवल में जाकर कुछ ट्रेवल के बारे में बता रहे हैं कि आज मैं दार्जिलिंग घूमने आया, दार्जिलिंग ऐसा है वैसा है ऐसा है, तो वहां पर आप ट्रेवल एंड जो आपका ट्रेवल एंड इवेंट्स वाला सेक्शन है ये category आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैक्सिमम category मैंने बता दिया है जो कि Shorts में लोग बनाते हैं। मैंने ब्लॉगिंग का भी बता दिया, आप फैक्ट मोटिवेशन का बता दिया, डांसिंग का बता दिया, आप कुकिंग करते हैं उसका बता दिया। तो मैंने लगभग सारे category select करके मैंने आपको बता दिए हैं। मैक्स टू मैक्स यही टाइप के लोग इसी टाइप का वीडियो बनाते हैं। अगर आप लोगों आप लोग चाहेंगे तो मैं पूरा जो भी category का लिस्ट है, एक एक लिस्ट में एक एक जो नाम है सबका मैं डिटेल में बता दूंगा कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसके अंदर कौन सा किस टाइप का वीडियो आता है या किस टाइप का। अगर आप फिल्म के कोई सीन काट करके डालते हैं अपने Shorts में तो वो आपको फिल्म एंड एनिमेशन category में रखना है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इस तरीके से अगर आप category select करेंगे तो भैया category select करने से यह फर्क पड़ता है। जैसे मैं हूं, मैं बताता हूं जैसे टेक का, तो बात करते हैं टेक वाले क्या category रखेंगे। तो भैया टेक वाले science and technology category select करेंगे। तो जैसे मैंने टेक का बता रहा हूं, मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी ना सेलेक्ट करके एंटरटेनमेंट सेलेक्ट कर लिया, तो मेरी वीडियोस किसके पास जाएंगी? जो लोग एंटरटेनमेंट वाला वीडियो देखना पसंद करते हैं, उनके पास जाएगी, तो वो मेरा वीडियो क्यों पसंद करेंगे? तो मेरा वीडियो फिर वो वॉच नहीं करेंगे, यूट्यूब को लगेगा कि भैया इसका वीडियो अच्छा नहीं है इसलिए लोग नहीं देख रहे हैं, तो मेरा वीडियो वायरल कहां से जाएगा? तो इसलिए मेन होता है category. अगर आप category सही सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो कंटेंट है वो सही व्यूअर्स के पास जाएगा, जो उस टाइप का कंटेंट देखना पसंद करता है, जिससे वो ज्यादा देर तक देखेगा कंटेंट। अगर आपके कंटेंट में दम रहा तो फिर आपका वीडियो वायरल जाएगा। तो मेन होता है category सही सेलेक्ट करना। तो I hope मैंने मैक्सिमम category सेलेक्ट करके आपको बता दिया है कि आप किस चीज के बारे में, मतलब जो भी वीडियो बनाते हैं कौन सी category select करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम यही लोग बनाते हैं जो मैंने बताया है। अगर आपका उसमें category नहीं है तो आप कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको बता दूंगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए वो भी कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो बिना बोले लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक मेरे लिए मोटिवेशन रहता है। साथ ही अगर अभी तक आप इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन दिया गया है उस पर दबाकर, बगल में जो घंटी दिया गया है उस पर भी दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।